आइए सबसे पहले समझ लेते हैं Dhoti के बारे में। Dhoti यह पुरुषों द्वारा परिधान किया जाने वाला एक अखंड वस्त्र है। प्राचीन काल से ही Dhoti यह हिंदू संस्कृति द्वारा बताया गया प्रचलित परिधान रहा है। विशेषतः Dhoti देवताओं द्वारा भी परिधान किए जाने के कारण अधिक सात्विक है। इसी कारण से Dhoti परिधान करने से होने वाला सात्विकता का लाभ अन्य वस्त्रों की तुलना में अधिक होता है। अब देखते हैं Dhoti परिधान करने की उचित पद्धति व उससे होने वाले लाभ। Dhoti परिधान करने की उचित पद्धति क्या है, आइए समझ लेते हैं एक दृश्यपट द्वारा। दोनों हाथ में पकड़कर Dhoti कमर के पीछे की ओर से इस प्रकार आगे लाइए। अब Dhoti का तीन चौथाई भाग दाएं हाथ में व एक चौथाई भाग बाएं हाथ में पकड़िए। बाएं हाथ में पकड़ा यह छोर Dhoti का अंदर का छोर होगा। अब बाएं हाथ में पकड़ा छोर अपने दाएं ओर इस प्रकार ले आइए। अब दाएं हाथ में पकड़ा छोर अपने बाएं ओर इस प्रकार ले आइए। अब दोनों हाथों में पकड़े Dhoti के भाग कमर में नाभि से चार उंगलियां ऊपर इस प्रकार खोसिए व कस लीजिए। तदुपरांत बाएं भाग के छोर को दोनों पैरों के मध्य से पीछे की ओर ले आइए। अब Dhoti के इस भाग की पीछे की ओर चुन्नटें बनाइए। अब इन चुन्नटों को एक समान कर लीजिए। यह चुन्नटें पीछे की ओर कमर के मध्य भाग में खोसिए। इसे Dhoti का कांच अथवा लांग कहते हैं। अब Dhoti की दाईं ओर के अर्थात सामने के भाग के चुन्नटें बनाइए।
अब इस चुन्नटों को एक समान कर लीजिए। अब इन चुन्नटों को सामने की ओर पेट के पास नाभि के चार उंगलियाँ ऊपर खोसिए। तदुपरांत सामने की चुन्नटों का नीचे का छोर हाथ में लेकर उसकी पुनः छोटी चुन्नटें बनाइए। यह चुन्नटें पुनः सामने की ओर पेट के पास खोसिए। Dhoti परिधान करने की एक पद्धति हमने समझ ली। प्रांत के अनुसार Dhoti पहनने की पद्धति में भी भिन्नता दिखाई देती है।